Flora's Kitchen में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। जैसे कि आप जानते ही हैं कि दिवाली नज़दीक आ रही है तो हर एक महिला अपने घर में कुछ न कुछ snacks बनाती होगी। पर उनसे रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो देख के ये पूरी घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपके गेस्ट को, फैमिली को ये सर्व करेंगे तो वो लोग आपकी तारीफ़ करना नहीं भूलेंगे। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही farsi puri बनाने के लिए वीडियो को एंड तक देखते रहना, टिप्स सारी फॉलो करते रहना, तो आपकी farsi puri भी ऐसी ही लाजवाब और एकदम टेस्टी बनेगी। तो आइए शुरू करते हैं आज का सफ़र मेरे साथ Flora's Kitchen में farsi puri के साथ। farsi puri आप आटे से भी बना सकते हैं और मैदे से भी। यहाँ मैं मैदा ले रही हूँ, तो यहाँ पर मैदा ले लिया है मैंने दो बाउल। साथ में ही दो टेबलस्पून मैं बेसन ऐड करूँगी और काली मिर्च पाउडर है वो आधी चम्मच मैं डालूँगी और उसके बाद थोड़ी सी अजवाइन लूँगी। अजवाइन को हाथ से थोड़ा सा क्रश करके फिर ऐड कर दूँगी। सारी चीज़ों को एक बार मिला देंगे और स्वाद अनुसार नमक भी ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, अब हम डालेंगे इसके अंदर मोइन। मोइन के लिए मैं घी का यूज़ कर रही हूँ। देसी घी को मैंने मेल्ट कर दिया है, एक कटोरी जितना लिया है वो हम डाल देंगे, क्योंकि मोइन जितना अच्छा होगा पूड़ियाँ उतनी ही क्रिस्पी बनेगी। तो फ्रेंड्स, बाकी का घी है वो भी ऐड कर देती हूँ। अब आटे को अच्छी तरह से मोइन करते हुए देखेंगे कि हमारी मुट्ठी बन रही है। इसका मतलब ये होता है कि हमारा मोइन एकदम परफेक्ट पड़ा है। तो सबसे पहले हम आटा लगाएंगे। आटा लगाने के लिए मैंने नॉर्मल पानी का ही यूज़ किया है, मैंने ठंडा गर्म कोई भी पानी नहीं लिया है, रेगुलर पानी ही लिया है। तो धीरे-धीरे करके आटे में ऐड करते जाएंगे पानी और थोड़ा-थोड़ा करके आटा मल के साइड पे रखते जाएंगे और बाकी का आटा ऐसे ही लगा देंगे। ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी डालेंगे। ज़्यादा हो जाएगा तो हमारा आटा मुलायम हो सकता है, इसलिए इस बात का खास ध्यान रखिए। तो आप थोड़ा सा पानी ऊपर छिड़केंगे और आटा अच्छी तरह से बाइंड कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने कितना टाइट आटा लगाया है, ऐसे ही टाइट आटा लगाना है। अब हम आटा लग चुका है, इसको देंगे पंद्रह से बीस मिनट का रेस्ट। तो इसको ढक के हम रख देंगे। बीस मिनट के बाद हम देखेंगे, आप देख सकते हैं कि हमारा आटा बहुत ही अच्छी तरह से रेस्ट हो चुका है। थोड़ा सा हाथों से मल देंगे। farsi puri बनाने का दूसरा स्टेप है स्लरी बनाना। तो एक कटोरी में मैं तीन टेबलस्पून जितना मैदा लूँगी। अगर आप आटे से बना रहे हैं तो आटा लीजिएगा। अब मैं इसके अंदर मेल्टेड घी डालूंगी ज़रूरत के हिसाब से। वैसे तीन से चार टेबलस्पून लग जाएगा इसमें, ज़रूरत हो तो हम और भी डालेंगे।
तो ऐसे करके देख लेंगे। अभी हमको घी की और ज़रूरत है तो एक या दो टेबलस्पून जितना घी और लेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा और इसमें घी लगेगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ हमारी स्लरी तैयार हो चुकी है। आपको उसी टाइम पर बनाना है जब आप रोटी बेल देंगे, उसी टाइम पे आपको ज़रूरत होगी। तो फ्रेंड्स, इसको हम रख देते हैं साइड पर। फ्रेंड्स, आगे की प्रोसेस में आटे को चार हिस्से में डिवाइड कर देंगे ताकि हमारा आटा सूखे नहीं, इसलिए बाकी के तीन हिस्से हम साइड पे कर देंगे और इसको अच्छी तरह से मसल के एक रोल बना देंगे। यहाँ पर हमारा रोल बन चुका है। अब रोल को सात टुकड़ों में काटेंगे। आपको एक सरीखे ही कट लगाने हैं ताकि आपकी रोटी पूड़ी जो भी है एक सरीखी और एक ही साइज़ की बने, इसलिए ये प्रोसेस करते हैं। तो ऐसे करके हम रोटी बेल देंगे बड़ी सी, जितनी पतली हो सके उतनी पतली आप रोटी बेल दें। तो ऐसे ही करते हुए हम एक एक करके रोटी बेलते जाएंगे और रोटी को साइड पे रखते जाएंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमको टोटल सात रोटी बेलनी है क्योंकि हमने सात लोई तोड़ी है। अब रोटी रखने के टाइम पर थोड़ा सा मैदा भी छिड़क दे और उसके ऊपर एक और रोटी रख दे। ये देखिए हमारी सातों रोटी रेडी हो चुकी है। अब हम एक रोटी पे स्लरी लगाएंगे जो हमने मैदे वाली बनाई थी। उसके ऊपर एक और रोटी रखेंगे, ऊपर से और स्लरी लगाएंगे। ऐसे ही करके वन बाय वन आपको सारी रोटी रेडी कर देनी है। तो ये हमारी आखिरी रोटी है, उसके ऊपर भी हम स्लरी जो है वो ऐड कर देंगे आखिरी रोटी पे। यहाँ पर मेरी सारी रोटियाँ अच्छे से हो चुकी है। अब मैं इसको फोल्ड करूँगी। आपको रोल बनाना है इसका और आपको टाइट रोल रखना है और ऐसे करके घुमा दीजिए। फ्रेंड्स, साइड का हिस्सा जो अनइवन लग रहा है उसको हम कट कर लेंगे। अब आपको कट लगाना है। तो फ्रेंड्स, आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से कट लगा सकते हैं। मैंने आधा आधा इंच लिया है, आधा इंच छोड़ के मैं कट लगा रही हूँ ताकि हमारी पूड़ियाँ बने तो एक सरीखी बने, इसलिए मैं कट लगा रही हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं हमारे सारे रोल तैयार हो चुके हैं। तो फाइनली अब हम पूड़ी बेलेंगे। तो यहाँ पर मैं एक एक करके पूड़ी बेलूँगी। आपको हल्के हाथ से ही दो बार प्रेस करके पूड़ी बेल देनी है, इजीली ये बनके रेडी हो जाएगी। तो वैसे ही करके हम सारी पूड़ियाँ बेल के एक बार तैयार कर देंगे। दूसरी तरफ मैंने कढ़ाई भी चढ़ा दी है, हमारा तेल गरम होने आया है और हमारी पूड़ियाँ भी रेडी हो चुकी है। तो चलिए अब हम पूरी को फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने गैस लो मीडियम गैस पर रखा था और हमारा तेल हो चुका है। फ्रेंड्स, इस बात का ध्यान रखना है कि आपको तेज़ आंच पर कभी भी ये पूड़ियाँ नहीं फ्राई करनी है, आपको स्लो मीडियम पर ही करनी है। और इसको अच्छी तरह से बीच में से ऐसे प्रेस करेंगे तो अपने आप फूल के वो बाहर आ जाएगी। थोड़ी देर के बाद आपको इसको पलटा देना है।
और ये स्लो गैस पर ही होगा। तो ऐसे ही करके मैंने सारी पूड़ियाँ तल दी है। देखिए कितना प्यारा कलर आया है इसका और उसके एक एक लेयर्स भी आपको दिख रहे हैं क्लियरली। तो ऐसे ही करके हम दूसरी पूड़ियाँ हैं वो भी फ्राई कर देंगे। या फ्रेंड्स, जब भी हम ऑयल में कुछ भी फ्राई करते हैं तो तेल ज़्यादा रह जाता है तो हमको टिश्यू पेपर या न्यूज़पेपर की ज़रूरत पड़ती है। पर इस तरह से आप करेंगे तो गरम-गरम तेल में जितना निकलना हो उतना तेल निकल ही जाता है और आप बिना न्यूज़पेपर के या बिना टिश्यू पेपर के डायरेक्ट ही आप प्लेट में निकाल सकते हैं और सर्व कर सकते हैं। देखिए लग रही है ना एकदम लेस ऑयल की पूड़ियाँ। तो फ्रेंड्स ये बहुत हेल्दी है, बहुत इजी है, तो घर पे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, नोटिफिकेशन सारे ऑल कर दे, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आपके फ़ोन की घंटी भी बज जाए, हम और आप फिर से कनेक्ट हो सके। तो फ्रेंड्स मिलेंगे अगले मंगलवार को एक नई इजी और हेल्थी रेसिपी के साथ। Thanks for watching.